Hello friends, welcome once again. इस सेशन में जिसको हमने सेशन थ्री नाम दिया है, इस सेशन में हम we are going to do some practice in phonetic transcription, यानी कि Phonetic Transcription में कुछ प्रैक्टिस uh, हम इस सेशन में करने जा रहे हैं। लेकिन इस सेशन में जो ये जो प्रैक्टिस लेके आया हूँ मैं, वो uh, दूसरी प्रैक्टिस से वो थोड़ी सी डिफरेंट है, थोड़ी सी अलग है, थोड़ी सी uh, भिन्न है। तो उस पर आ जाते हैं हम। ये देखिए, इस बार आ, मैं जो लाया हूँ उसमें you have been given four words, four words having almost the same sound but having a little bit difference in one of them, that is an odd one, and you have to choose that odd one pronunciation. Yes, coming. यहाँ पर आपको जो मैं आपकी सुविधा के लिए, प्रैक्टिस के लिए मैं इसका पूरा ट्रांसक्रिप्शन देखूँगा, लेकिन ये क्वेश्चन क्या है, ये क्वेश्चन ये है कि आपको जो अंडरलाइन वर्ड से कैसे ये डिफरेंट है उसको हमें उसका प्रोनाउंसिएशन देखना है। यहाँ पर जैसे ये जो वर्ड है, जैसे इसको मैं बोल के भी बताऊँगा आपको, इसको इनका पूरा प्रोनाउंसिएशन, लेकिन यहाँ पर इस ओ, इस ओ, इस ओ और इस ओ के हिसाब से आपको उच्चारण देखना है। इस ओ का क्या उच्चारण आ रहा है उसके हिसाब से भिन्न नहीं होगा, इस पर हम आएँगे। मैं इसको फोनेटिकली करने से पहले मैं इनको पढ़ रहा हूं। Now, cow, home, potato, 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 potato. यहां पर ये, यहां पर स्ट्रेस है, इस वजह से ट पर साउंड जो है वो प्रोमिनेंस से बोला जा रहा है, तेज बोला जा रहा है। उसी तरह से नियर, बहुत इंटरेस्टिंग, अधिकतर हमारे यहाँ पर अगर आप बात करें इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, पूरे भारत और जो आसपास के देश है जहाँ जिस ढंग से अंग्रेजी को बोला जाता है उसमें अधिकतर ये क्वेश्चन जो है अच्छे यूनिवर्सिटी लेवल के भी स्टूडेंट इसको गलत कर सकते हैं। और बहुत सारी बार मैंने देखा है ये, ये क्वेश्चन जो है वो एमए वाले स्टूडेंट जो Phonetic में प्रैक्टिस करते हैं उनका भी गलत हो जाता है। जबकि देखिए कितना सिंपल सा सेंटेंस है, सिंपल से वर्ड्स हैं, near, ear, fear, ear, beer, wrong. It is not Bear, it is bear, जिसको हम कह रहे हैं भालू, जो वाइल्ड एनिमल है, वो ये बियर नहीं बोला जाता है, इसको क्या बोला जाता है फ्रेंड्स? बेयर। तो ये डियर, तो बाकी सबका साउंड एक जैसा आ रहा है, ई अ ई अ ई अ, लेकिन ये ए अ है। उसी तरह से देखिए कुछ और वर्ड्स देखते हैं हम। एयर, एयर, र, प्लेन, एप्पल, एंट, एनिमल। उसके बाद में देखिए अब ये भी एक बहुत अच्छा उदाहरण है जो इस बात से रिलेटेड है कि जो उसको हम मूल शब्द कहते हैं, जो रूट वर्ड, रूट वर्ड के आगे कोई भी रूट वर्ड है उसके आगे जो आ, वर्ड होता है, क्योंकि स्ट्रेस हमेशा रूट वर्ड पे लगता है, तो ये जो ए का साउंड है वो कमजोर हो जाता है, वो ए नहीं बोल के उसको अ बोला जाता है। और इसी का टेस्ट इस पे है, इसलिए यहाँ पर तीन शब्द इनमें से रूट वर्ड है, लाइव, गेन और मिट। ये तीन शब्द है, ये आपके रूट वर्ड हो गए हैं, इसलिए इनको क्या है, हम यहाँ पर ई, ई जो है ये अ साउंड हो गया है, इसलिए इनको ए होते हुए भी इनको हम प्रोमिनेंस से नहीं बोलेंगे, तेज नहीं बोलेंगे, एडमिट नहीं बोलेंगे। आपकी भाषा में क्या, क्या कह रहे हैं इसको? ये एडमिट है, ये अगेन है, ये एस है और ये एलाइव है। राइट? गलत प्रोनाउंसिएशन है ये, और फॉल्टी प्रोनाउंसिएशन है, गलत बोल रहे हैं आप। इसमें यहाँ पर इसको, इस अ को, इस अ को और इस अ को कमजोर ध्वनि से बोला जाएगा। ये एडमिट नहीं है, ये एडमिट है, ये अगेन है और ये एस है और ये अलाइव है, एलाइव नहीं है। इस तरह से इनको हम, मैं लिख के भी बताऊंगा आपको, मैं आपको पहले इन सारे शब्दों से बत-, बताना चाह रहा हूं। फिर है बनाना, ब ना न, बाब, बाथ एंड बॉल। फ्रेंड्स वापिस आ जाता हूं मैं अपनी फर्स्ट एक्सरसाइज पर। यहां पर इसका ट्रांसक्रिप्शन मैं करना शुरू कर रहा हूं। It is pronounce now, आओ, आओ, डिफ्थोंग है नाव। ये क्या है? कौम, ओम, कौम, होम, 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 पोटैटो, प। अब यहाँ पर स्ट्रेस लग गया ट पर, तो ये क्या हो गया आपका? टई, पटाई, टौ, पोटैटो, औ, potato. It is pronounced like potato. अब देखिए इन यहां पर किसका साउंड क्या आ रहा है? ए, ए, यू, औ, औ, ये साउंड क्या है? औ। लेकिन बाकी तीनों में जो साउंड क्या आ रहा है? औ। ये औ है और ये औ है। तो आपका इसमें डिफरेंस क्या हो गया? ये आपका डिफरेंट साउंड, आपका इसमें आंसर क्या है? ए है। बाकी तीन का जो उच्च, जो प्रोनाउंसिएशन है वो औ है, औ, और ये जो प्रोनाउंसिएशन है ये औ है। तो इस क्वेश्चन का आंसर, पहले क्वेश्चन का आंसर हो गया आपका ए। इस ढंग से भी पूछा जा सकता है। एग्जामिनर इस ढंग से अगर आपसे क्वेश्चन कर रहा है तो वो एक साथ में आपसे एक आंसर तो आप एक दे रहे हैं, लेकिन ये तभी कर पाएंगे जब आपको चारों वर्ड्स के प्रोनाउंसिएशन करेक्ट मालूम हो, तभी, तभी आप उस जो बारीक आंसर है, जो बारीकी है प्रोनाउंसिएशन में, जो डिफरेंस है प्रोनाउंसिएशन में, उसको आप पकड़ पाएंगे। द सेकेंड, uh, एग्जाम्पल भी ऐसा ही है। नियर, यहां पर भी डिफ्थोंग है, नी अ, निया, फिया, निया, फिया, फिया। ये बियर नहीं है, ये बेयर है। ए अ, बेयर। और ये वापस क्या हो गया आपके? डी आई ई और यहाँ पर ये आपका ब्रैकेट में क्लोज हो गया। तो यहाँ पर आंसर आपका क्या हो गया? ईय ईय, ये सेम है, ये सेम है, ये सेम है, यानी कि आपका आंसर इसमें क्या हो गया? आपका आंसर इसमें सी हो गया। अगर आप सेपरेट चाहते तो वापस मैं इनका उच्चारण लिख देता हूं यहाँ पर, ई अ, फिर वापस ई अ, फिर ए अ, ए अ, और ये आपका हो गया ई अ। तो तीन वर्ड जो हैं वो ई अ से है और ये ए अ से है, ए अ। इस तरह से ये डिफरेंट हो गया, सी डिफरेंट हो गया। मार्केट अगर आगे आगे देखते हैं हम, यहाँ पर इस ए का प्रोनाउंसिएशन देखना है। हालांकि अगर इससे भी अगर ये होता तो भी ये डिफरेंट है। इसको अब हम करके देख लेते हैं। ए अ, ए अ र, एर, एरो नहीं है, एर, एर, क्योंकि आपका जो स्ट्रेस जो है वो, वो डिसाइड कर रहा है कि ये आगे और आगे क्या है, प्लेन, एन, वापिस डिफ्थोंग है, एरोप्लेन, ए अ र, air plane, aeroplane, aeroplane, aeroplane. अब देखिए ये है एप्पल, स्ट्रॉन्ग ए है ये और डिफ्थोंग नहीं है, एप्पल। उसके बाद में animal, A, animal, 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 sorry, it is ant, A N, and this one is T, and, and next one is animal, animal, animal.
एनिमल। चलिए एनिमल, यहाँ भी ये पॉइंट नहीं आएगा इसमें, एनिमल मैं एक बार और लिख देता हूँ इसको, animal, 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 animal. तो यहाँ पर देखा हमने, ये यहाँ पर तो ये डिप्थोंग है, ये डिप्थोंग है, इनको छोड़ के तीनों जो है ए, ये ए है जो जिसको हम स्ट्रॉन्ग साउंड कहते हैं। तो ये भी है इसमें भी और इसमें भी, यहाँ पर हमने देखा ही है कि ये यहाँ पर तीनों में ही इस तरह का ए है। तो इसका आंसर क्या हो गया फ्रेंड्स, इसका आंसर हो गया आपका ए, एरोप्लेन। अगर ये इसमें अंडरलाइन दिया होता तो भी इसका डिफरेंट होता, क्योंकि ये ए अ है, ई ए अ र, air, air, aeroplane, aeroplane, aeroplane. Then आगे बढ़े, फोर्थ, फोर्थ देखिए बहुत शानदार उदाहरण है, इसमें मैं बताता हूं। ऐसी वर्ब या ऐसे वर्ड जो किसी की मूल वर्ड के आगे, जैसे, अ, उसके मूल वर्ड जो जिसको इंग्लिश में कहते कहा जाता है रूट वर्ड, रूट वर्ड के आगे जो, अ, प्रीफिक्स लग के एक नया शब्द बन जाता है। जैसे, जैसे एक उदाहरण मैं बता रहा हूं, पार्ट, अपार्ट, ट्विन, बिटवीन, ये कुछ उदाहरण हैं। तो इसमें रूल ये है कि हमेशा स्ट्रेस इसके रूट वर्ड पे लगता है। रूट वर्ड पे स्ट्रेस लग गया तो इसके पहले आने वाला और इसके बाद में आने वाला, रूट वर्ड से पहले आने वाला जो भी, जो भी वर्ड है वो स्ट्रोंग नहीं बोला जाएगा, ये ए नहीं रह, रह जाता है। और इसको हम क्या कर देते हैं, हलंत वाला जिसको कहते हैं वीक अ कर देते हैं, और ये स-, ए नहीं रह के वो अ बन जाता है। और इसमें एक ही वर्ड जो है जिसमें रूट वर्ड नहीं है, ये अपने आप में ही पूरा शब्द है। यहां पर देखिए मिट, एडमिट, तो यहां पर एडमिट नहीं है, ये क्या है, अ ड अड, और यहां पर स्ट्रेस आ रहा है इसलिए ये ई का साउंड हो गया, admit, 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 admit. Again अ, यहां पर एडमिट, अ, यहां पर स्ट्रेस लग गया तो ये गेन हो गया, सिंपल ए की मात्रा है ये। अगेन, अगेन, ये आपका, क्योंकि ये रूट वर्ड की बात नहीं है, ये सिंगल सिलेबिक वर्ड है, इसलिए ये जो है एस हो जाएगा, स हो जाएगा, एस श साउंड नहीं इसमें, एस। तो आप देखिए कि ये अ हो गया आपका, ये अंडरलाइंड है, ये अंडरलाइंड है, ये अंडरलाइंड है, और अलाइव अ, वापिस ये ल पर लगा आई, और ये आपका हो गया व, अलाइव, ये आपका रूट वर्ड। तो ये, ये अ हो गया आपका, ये अ हो गया, आ, नहीं ये अ हो गया और ये हो गया। तो इसमें डिफरेंट क्या है, बहुत अच्छी एक्सरसाइजेज हैं, इसको इंग्लिश में क्या कैसे प्रोनाउंसिएशन वेरी कर जाता है। एक जैसा दिखने वाले शब्द होते हैं लेकिन उसमें भी हल्का सा आंसर थोड़ा अलग होके वो पूरा आपका इसका उच्चारण बता देता है। तो यहाँ पर A B C and D, तो आपका आंसर क्या है, आंसर यहाँ पर आपका सी है। इसका उच्चारण बाकी तीन से डिफरेंट है, ये रूट वर्ड नहीं है। एंड फिफ्थ वन, बनाना, ब ना न, ब ना, यहाँ पर स्ट्रेस है तो इसलिए ये आ हो गया। बनाना, बनाना, बाब, बाब, बा ब, बाब, बाब, बात, बाथ एंड बोल, बोल, लाइक दिस। तो अब आप देख सकते हैं ये आ है, ये आ है और ये आ है और ये ओ है। ये लास्ट वाला वर्ड ओ है, बाकी सारे आ है, आ की मात्रा आ रही है इन तीनों वर्ड में। तो यहाँ पर और ये ओ की मात्रा आ रही है, तो इसमें डिफरेंट कौन सा वर्ड, डिफरेंट आपका ओ हुआ, यानी कि ओ का लॉन्गर साउंड है तो बोल, ये आपका डिफरेंट हो गया, तो इसका आंसर डी हो गया। इस तरह से हमने ये पांच अलग-अलग वर्ड्स हमने किए हैं और कोशिश की है कि किस प्रकार से हमने ये जानने की कोशिश की है कि किस प्रकार से जो है आपका जो इसको यूँ भी कह सकते हैं आप कि how stress determines the pronunciation, किस तरह से स्ट्रेस जो है वो निर्धारित करता है कि आपका प्रोनाउंसिएशन किस तरह से बदल रहा है। इस वीडियो में इतना ही और अगले वीडियो, अगले सेशन में हम इसके साथ में और प्रैक्टिस लेके मैं आपके सामने आऊँगा और तब तक के लिए इसमें इतना ही। जय हिंद।